नमस्कार दोस्तों, मैं हूं विनोद और आज की इस वीडियो में हम जानेंगे कि आप टैली प्राइम के अंदर किस तरह से इन्वेंट्री मास्टर को यूज़ कर सकते हैं, यानी इन्वेंट्री मास्टर को क्रिएट कर सकते हैं। तो इन्वेंट्री को क्रिएट करने से पहले हम आपको बताते हैं कि आखिर ये इन्वेंट्री होता क्या है। इन्वेंट्री स्टॉक या दोनों एक ही शब्द है जिसका नाम मैन्युफैक्चरिंग में हर बार सुनते ही होंगे। आपकी कंपनी में कोई कच्चा प्रोडक्ट या कुछ ऐसे भी प्रोडक्ट होते हैं जिस पर अभी भी काम हो रहा होता है, तो वह आपकी कंपनी का इन्वेंट्री कहलाता है। मान लो आपके पास एक मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है जिसमें आप गाड़ी के पार्ट्स बनाते हैं, तो आपके पास पहले कच्चा माल आएगा जिसे आप उसको किसी भी पार्ट्स को बनाने में इस्तेमाल करते होंगे। जब वह बनकर तैयार हो जाता है तब आप उसे बनाकर एक जगह रख देते हैं या कस्टमर के पास पहुंचा देते हैं। और कुछ ऐसे प्रोडक्ट होते हैं जिस पर अभी भी काम चल रहा होता है, तो उसे ही हम इन्वेंट्री कहते हैं। चलिए इसे हम कुछ और उदाहरण के जरिए समझते हैं। एग्जाम्पल के लिए मान लीजिए आपकी एक कंपनी है एबीसी इलेक्ट्रॉनिक प्राइवेट लिमिटेड के नाम से, और यहाँ पर आप देखेंगे हमारे सामने यहाँ पर स्टॉक ग्रुप आपको दिखाई दे रहा है। अब ये स्टॉक ग्रुप होता क्या है, जैसे मान लीजिए आपकी कंपनी में आप एलईडी टीवी सेल करते हैं, मोबाइल फ़ोन सेल करते हैं और लैपटॉप्स को भी सेल करते हैं, तो ये सभी आपके स्टॉक ग्रुप कहलाए जाएंगे। इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं स्टॉक Category की, तो यहाँ पर आप देखेंगे हमारे पास तीन Category है। मान लीजिए कि आप एलईडी टीवीज़ के अंदर सैमसंग की एलईडी सेल करते हैं, एप्पल की एलईडी सेल करते हैं या फिर एलजी की एलईडी सेल करते हैं। इसी तरीके से आप इनके मोबाइल्स भी सेल करते हैं और इसी तरीके से आप इनके लैपटॉप्स भी सेल करते हैं। ये बेसिकली आपकी क्या हो जाएगी, ये आपकी Category हो जाएगी। इसी तरीके से अगर हम बात करते हैं यहाँ पर स्टॉक आइटम्स की, तो यहाँ पर आप देखेंगे एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर सैमसंग को सेलेक्ट किया हुआ है। मान लीजिए हमारे पास सैमसंग की टीवी है जिसके अंदर आप देख सकते हैं हमारे पास चार कैटेगरीज हैं टीवीज़ के अंदर, जिसमें आप देख सकते हैं बत्तीस इंच, तिरालीस इंच, बावन इंच और अस्सी इंच की हमारे पास एलईडी टीवीज़ है सैमसंग के अंदर। इसी तरीके से आपकी एप्पल के अंदर भी हो सकती है और इसी तरीके से एलजी के अंदर भी हो सकती है। इसके बाद अगर हम नेक्स्ट Stock Item की बात करें तो मान लीजिए सैमसंग के अंदर ही आप मोबाइल फ़ोन जो सेल करते हैं उसके अंदर भी आप चार कैटेगरीज सेल करते हैं। जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पर गैलेक्सी एफ थर्टी फोर के नाम से आपके पास एक आइटम है, उसी तरीके से गैलेक्सी एफ थर्टी सिक्स के नाम से भी आपके पास एक आइटम है और उसी तरीके से F thirty seven and F thirty eight के नाम से भी आपके पास यहाँ पर आइटम्स हैं। तो इस तरीके से आप सैमसंग के मोबाइल फ़ोन्स भी सेल करते हैं। इसी तरीके से अगर हम नेक्स्ट बात करें तो यहाँ पर आप देख सकते हैं हमारा जो तीसरा आइटम है वो यहाँ पर लैपटॉप है और लैपटॉप्स के अंदर भी आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर चार एग्जाम्पल को यहाँ पर डिफाइन किया हुआ। तो इस तरीके से आप अपने Stock Item को क्रिएट कर सकते हैं। इसी तरीके से अगर हम बात करें यहाँ पर यूनिट की, तो यूनिट ऑफ मेजर बेसिकली होता क्या है, जैसे मान लीजिए हमारे पास जो भी आइटम है वो या तो हमें पीसेस में मिलता है या फिर नोज यानी नंबर्स में मिलता है और या तो हमें केजीज में मिलता है, इसी तरीके से लीटर में मिलता है, एमएल में मिलता है। तो बहुत सारी Units हैं जिसमें आपको वो चीज़ें मिलती हैं, उसी को हम यहाँ पर यूनिट ऑफ मेजर कहते हैं।
इसके अलावा अगर हम बात करें यहाँ पर लोकेशन एंड गोडाउन्स की, तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो भी आइटम है वो आपका कहाँ पर रखा हुआ है, यानी किस लोकेशन पर आपका रखा हुआ है, तो उसे हम लोकेशन या तो गोडाउन कहते हैं। एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर अपनी दो लोकेशंस ले रखी है, एक संत नगर और दूसरी यहाँ पर बुराड़ी ले रखी है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर stock group, stock item create यहाँ पर कर सकते हैं। अब मैं आपको इसे प्रैक्टिकल तरीके से बनाकर दिखाता हूँ कि आप टैली प्राइम के अंदर किस तरीके से अपने Stock Group को मैनेज कर सकते हैं, किस तरीके से आप इसे क्रिएट कर सकते हैं। और साथ ही साथ मैं आपको ये भी बताऊंगा कि आप मल्टीपल तरीके से एक साथ काफ़ी सारे बल्क में आइटम्स अगर आप क्रिएट करना चाहें, या फिर आप Category क्रिएट करना चाहें, या फिर आप Stock आइटम्स को क्रिएट करना चाहें, या फिर आप Units को क्रिएट करना चाहें, तो ये सब भी आप बल्क में एक साथ बहुत आसानी से इसको कैसे क्रिएट कर सकते हैं। चलिए आइए देखते हैं प्रैक्टिकल तरह से। तो दोस्तों यहाँ पर आइटम को क्रिएट करने के लिए आपको जाना है क्रिएट वाले ऑप्शन पर। अभी मैं आपको बता रहा हूँ कि आप एक सिंगल आइटम का अगर क्रिएट करना चाहते हैं तो आप कहाँ से कर सकते हैं, और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा कि आप मल्टीपल आइटम्स कैसे क्रिएट कर सकते हैं। तो यहाँ पर मान लीजिए हम क्रिएट वाले ऑप्शन पर जाते हैं। क्रिएट वाले ऑप्शन पर जाने के बाद आप नीचे की तरफ देखेंगे आपको यहाँ पर दिखाई देगा इन्वेंट्री मास्टर का ऑप्शन, और इसके अंदर आप देख सकते हैं आपको stock group, stock category, stock item, units and godown आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगा। तो मान लीजिए सबसे पहले हमें बनाना होगा Stock Group को। तो Stock Group क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर Stock Group को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर प्रेस करेंगे एंटर। एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर अपना Stock Group टाइप करना होगा। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर तीन ग्रुप्स लिए हुए हैं, एलईडी टीवी, मोबाइल और लैपटॉप, जिसमें एलईडी टीवी को अभी फिलहाल हम छोड़ रहे हैं क्योंकि इसका इस्तेमाल हम आपको मल्टीपल क्रिएशन में बताएंगे। तो फिलहाल हम यहाँ पर लैपटॉप को ले लेते हैं। यहाँ पर सबसे पहले टाइप कर लेते हैं लैपटॉप। लैपटॉप लिखने के बाद जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने प्राइमरी का एक ऑप्शन आपको दिखाई देगा। तो यहाँ पर इसे हम अंडर ऑफ प्राइमरी डाल करके एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा, should quantities of item be added. इसका मतलब है कि अगर आप इस ग्रुप में जो भी Stock Item बनाएंगे, क्या आप चाहते हैं कि उन सभी का टोटल किया जाना चाहिए? तो बेसिकली हम यहाँ पर इसे येस करेंगे। येस करने के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर आपके सामने H S N and SAC details आपसे मांग रहा है। तो फिलहाल अभी हम इसे as per company stock group को सिलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस कर देंगे। नीचे की तरफ आप देखेंगे यहाँ पर आपसे जीएसटी डिटेल्स की इन्फॉर्मेशन मांग रहा है, तो इसे भी हम as per company stock group को सिलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर इसे सेव कर देंगे। इसके बाद अगर आप इसका कोई सब ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर क्रिएट कर सकते हैं। तो बेसिकली हम इसका कोई सब ग्रुप यहाँ पर क्रिएट नहीं कर रहे हैं, हम यहाँ से स्केप करके बाहर आ जाएंगे। बाहर आने के बाद अब यहाँ पर हम स्टॉक Category को यहाँ पर क्रिएट करेंगे। तो स्टॉक Category को क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर आप अपनी Category क्रिएट कर सकते हैं। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर आप देखेंगे स्टॉक Category के अंदर यहाँ पर सैमसंग, एप्पल और एलजी को हमने यहाँ पर लिया हुआ है। तो यहाँ पर हम एप्पल को सिलेक्ट करेंगे। यहाँ पर हम टाइप करेंगे एप्पल।
एप्पल टाइप करने के बाद यहाँ पर इसे प्राइमरी में डाल करके यहाँ पे इसे सेव कर देंगे। इसके बाद स्कैप करके वापस से पीछे आ जाएंगे। इसके बाद Stock Item बनाने से पहले आपको ध्यान रखना है कि सबसे पहले आपको यहाँ पर यूनिट क्रिएट करना पड़ेगा। यूनिट को क्रिएट करने के लिए सबसे पहले हम यूनिट पर जाएंगे और यहाँ पर प्रेस करेंगे एंटर। एंटर प्रेस करने के बाद यहाँ पर हम यूनिट को टाइप करेंगे। जैसे मान लीजिए हम टाइप कर देते हैं पी सी एस। पीसेस लिखने के बाद यहाँ पर फॉर्मल नेम में हम इसका फुल फॉर्म यहाँ पे टाइप कर देंगे। पीसेस टाइप करने के बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और यूनिट क्वांटिटी कोड को भी आप यहाँ पर पी दबा करके पीसेस को सिलेक्ट कर सकते हैं। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर यूनिक कोड्स के अंदर तीन तरह के पीसेस दिखा रहे हैं, यानी कि एक पैक, पीसेस और पेयर्स। तो इसमें से आपका जो आइटम है वो पैक्स में आता है या फिर पीसेस में आता है या फिर पेयर्स में आता है। तो यहाँ पर हम सेलेक्ट करेंगे पीसेस में कि हमारा जो भी आइटम आता है वो पीसेस में आता है, तो पीसेस को सिलेक्ट करके हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। नंबर ऑफ डेसिमल प्लेस अगर आप यहाँ पर देना चाहें तो दे सकते हैं, फिलहाल हम यहाँ पर इसे जीरो रखते हुए सेव कर देंगे। इसके बाद स्कैप करके हम बाहर आ जाएंगे। बाहर आने के बाद अब हमें बनाना है Stock Item. तो Stock Item को बनाने के लिए हम Stock Item को सिलेक्ट करके यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर एक Stock Item क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं एप्पल के अंदर हमने यहाँ पर तीन कैटेगरीज ले रखी हैं, एप्पल की टीवी, एप्पल का फोन और एप्पल का यहाँ पर मैकबुक। तो बेसिकली हमने अभी जो ग्रुप क्रिएट किया है वो यहाँ पर लैपटॉप को क्रिएट किया है, तो इसलिए हम यहाँ पर मैकबुक को सिलेक्ट करेंगे। मैकबुक टाइप करने के बाद जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको यहाँ पर इसका अंडर ऑफ ग्रुप दिखाई दे जाएगा लैपटॉप। तो यहाँ पर आपको लैपटॉप को सिलेक्ट करना है और लैपटॉप को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। अब एंटर प्रेस करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारी जो Category है वो यहाँ पर हमें दिखाई नहीं दे रही है। तो Category अगर आपको यहाँ पर दिखाई ना दे तो आप किस तरीके से उसे रिप्रेजेंट कर सकते हैं उसके लिए मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो आपको यहाँ पर प्रेस करना होगा F12। जैसे आप यहाँ पर F12 प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपके सामने यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा शो मोर कॉन्फ़िगरेशन का। इसको आपको सिलेक्ट करके यहाँ पर आपको वाई प्रेस करना है और प्रेस करना है एंटर। जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको दिखाई देगा use stock category for stock item. तो यहाँ पर आपको इस वाले ऑप्शन को वाई दबाकर यानी येस करके यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और उसके बाद आपको प्रेस करना है कंट्रोल प्लस ए। जैसे आप यहाँ पर कंट्रोल प्लस ए प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको Category आपको दिखाई दे जाएगी। तो यहाँ पर लैपटॉप को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर अपनी Category सेलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए हमने सेलेक्ट कर लिया यहाँ पर एप्पल। एप्पल को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप अपने यूनिट को सिलेक्ट कर लीजिए। मान लीजिए हमने यहाँ पर यूनिट को सिलेक्ट कर लिया पीसीस। पीसीस को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप देख सकते हैं जीएसटी एप्लीकेबल आपको दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पर हम इसे एप्लीकेबल बाय डिफॉल्ट रहने देते हैं और यहाँ पर एंटर प्रेस करके नीचे आ जाते हैं। एचएसएन डिटेल को भी हम यहाँ पर as per company stock group रहने देते हैं और यहाँ पर इसे भी एंटर प्रेस करके नीचे आ जाते हैं।
जीएसटी रिलेटेड डिटेल्स में भी हम as per company stock group select करके यहाँ पर एंटर प्रेस करके नीचे आ जाते हैं। यहाँ पर आपको गुड्स को सिलेक्ट करना है क्योंकि हमारा जो आइटम है वो कोई सर्विस नहीं है, एक गुड्स है। तो यहाँ पर हम गुड्स को सिलेक्ट करते हुए एंटर प्रेस करेंगे। रेट ऑफ ड्यूटीज के अंदर फिलहाल अभी हम यहाँ पर कुछ भी फिल नहीं करेंगे, एंटर प्रेस करके नीचे आ जाएंगे। ओपनिंग बैलेंस में अगर आप यहाँ पर कुछ डालना चाहें तो डाल सकते हैं। मान लीजिए आप ये दिखाना चाहते हैं कि आपके पास पहले से ही ये आइटम पड़ा हुआ है तो आप यहाँ पर क्वांटिटी और रेट यहाँ पर डिफाइन कर सकते हैं। तो फिलहाल हम इसे भी यहाँ पर ब्लैंक छोड़ेंगे और यहाँ पर एंटर प्रेस करके इसे यहाँ से क्रिएट कर देंगे। तो इस तरीके से आप अपनी कंपनी के अंदर कोई भी आइटम क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद अगर आप इसके अंदर किसी तरह की कोई चेंजेस करना चाहते हैं या फिर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो वो प्रोसेस भी मैं आपको यहाँ पर बता देता हूँ। तो उसके लिए आपको स्कैप करके बाहर आना है। इसके बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा ऑल्टर का। आपको ऑल्टर वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आप जो भी डिलीट करना चाहते हैं उसको आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना है। मान लीजिए हम यहाँ पर आइटम को डिलीट करना चाहते हैं तो हम यहाँ से Stock Item को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर इसे एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं आपका आइटम आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है। इसको सिलेक्ट करके आप एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद अगर आप इसमें कोई चेंजेस करना चाहते हैं तो यहाँ पर आप इसे आसानी से चेंज कर सकते हैं। अगर आप इसे डिलीट करना चाहते हैं तो आपको अपने कीबोर्ड से यहाँ पर ऑल्ट के साथ डी दबाना होगा। जैसे आप यहाँ पर ऑल्ट के साथ डी दबाएंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर यस का एक ऑप्शन दिखाई देगा। जैसे आप इस वाले ऑप्शन पर यस करेंगे तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका वो आइटम यहाँ से डिलीट कर दिया जाएगा। तो इस तरीके से आप अपने Stock Group को चेंज कर सकते हैं, डिलीट कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं कि अगर आपको बल्क में बहुत सारे आइटम्स क्रिएट करने होंगे या बहुत सारे Stock Group क्रिएट करने होंगे तो वो काम आप कैसे कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको स्कैप करके बाहर आना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा चार्ट ऑफ अकाउंट का। आपको इसे सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस कर देना है। एंटर प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर बल्क में क्या चीज़ क्रिएट करना चाहते हैं उसे आपको यहाँ पर सेलेक्ट करना होगा। मान लीजिए कि हम यहाँ पर Stock Group क्रिएट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको Stock Group को सिलेक्ट करना है और यहाँ पर प्रेस करना है एंटर। जैसे आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पर हमने पहले से ही एक लैपटॉप का यहाँ पर ग्रुप क्रिएट किया हुआ है और इसके बाद के बाकी के दो ग्रुप मैं यहाँ पर क्रिएट करना चाहता हूँ। तो उसके लिए यहाँ नीचे की तरफ आप देखेंगे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा मल्टी मास्टर्स का। या तो आप ऑल्ट के साथ एच प्रेस कर सकते हैं या तो फिर आप इस पर क्लिक कर सकते हैं। तो फिलहाल हम यहाँ पर क्लिक कर देते हैं। क्लिक करने के बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर तीन ऑप्शन दिखाई देंगे, मल्टी क्रिएट का, मल्टी अल्टर का या जीएसटी रेट सेटअप का। तो फिलहाल हमें यहाँ पर क्रिएशन करना है तो हम यहाँ पर क्रिएट वाले ऑप्शन को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर अंडर ऑफ ग्रुप में ऑल सेलेक्ट करना है क्योंकि आप एक ग्रुप क्रिएट कर रहे हैं। यहाँ पर नीचे की तरफ आपको आना है और यहाँ पर आप बाकी के जो दो ग्रुप हमारे बचे हुए थे वो यहाँ पर हम क्रिएट करेंगे। तो जैसे मान लीजिए यहाँ पर हमने अभी एलईडी टीवी को क्रिएट नहीं किया हुआ है, मोबाइल को क्रिएट नहीं किया हुआ है, लैपटॉप हमने पहले से क्रिएट कर दिया है, तो इन दोनों को हम यहाँ पर क्रिएट करके आपको दिखाते हैं।
तो यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं एलईडी टीवी और एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आप अंडर ऑफ इसे प्राइमरी देंगे। प्राइमरी को सिलेक्ट करके आप यहाँ पे एंटर प्रेस करेंगे। यहाँ पर आप देख सकते हैं वो ऑप्शन आपको यहाँ पर भी दिखाई दे रहा है, should quantity of item be added. तो यहाँ पर आपको हमेशा इसे यस करना है। यस करने के बाद आप इसे एंटर प्रेस करिए। एंटर प्रेस करने के बाद आप और भी ग्रुप क्रिएट करना चाहते हैं तो उस ग्रुप को आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो हमने वहाँ पे लैपटॉप को क्रिएट किया था और एलईडी हमने यहाँ पर क्रिएट कर दिया है। अब इसके बाद हमारा बचा है मोबाइल, तो हम यहाँ पर मोबाइल को क्रिएट करेंगे। मोबाइल क्रिएट करने के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। इसे भी हम प्राइमरी में डालते हुए यहाँ पर इस ऑप्शन को यस कराते हुए इसे यहाँ पर सेव कर देंगे। सेव करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे पास लिस्ट ऑफ स्टॉक ग्रुप्स के अंदर तीन ग्रुप्स आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। अब इसके बाद स्कैप करके हम लोग बाहर आ जाते हैं। बाहर आने के बाद अब हम यहाँ पर क्रिएट करना चाहते हैं स्टॉक कैटेगरीज। तो Category को क्रिएट करने के लिए आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है। तो कैटेगरीज में आप देख सकते हैं यहाँ पर पहले से ही हमने यहाँ पर एप्पल की Category क्रिएट की हुई है। बाकी की दो कैटेगरीज अभी हमारे पास बाकी हैं, तो हम बाकी को क्रिएट कर लेते हैं। या तो आप ऑल्ट के साथ एच प्रेस कर दीजिए और या तो फिर यहाँ पर मल्टी मास्टर्स पर क्लिक कर दीजिए। यहाँ पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर मल्टी क्रिएट पर हम क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आपको यहाँ पर ऑल को सिलेक्ट करके एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर कैटेगरीज क्रिएट कर लीजिए। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर सैमसंग और एलजी को यहाँ पर क्रिएट नहीं किया था, एप्पल हम ऑलरेडी क्रिएट कर चुके हैं, तो हम इन दोनों कैटेगरीज को यहाँ पर क्रिएट कर लेते हैं। तो यहाँ पर हम टाइप कर देते हैं सैमसंग और एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आप इसे अंडर ऑफ प्राइमरी देते हुए नीचे की तरफ आ जाएंगे और उसके बाद यहाँ पर हम एलजी टाइप करेंगे। एलजी को टाइप करने के बाद इसे भी अंडर ऑफ हम प्राइमरी देते हुए नीचे की तरफ आकर के इसे यहाँ पे सेव कर देंगे। अब आप देख सकते हैं यहाँ पर हमारे सामने लिस्ट ऑफ स्टॉक कैटेगरीज के आइटम्स यहाँ पे आपको दिखाई दे रहे हैं। तीन कैटेगरीज आपको यहाँ पे दिखाई दे रही हैं, एप्पल, एलजी और सैमसंग। तो तीनों की तीनों हमने यहाँ पर क्रिएट कर ली है। इसके बाद हम क्रिएट करने वाले हैं Stock Item. तो Stock Item को क्रिएट करने के लिए हम यहाँ पर चार्ट ऑफ अकाउंट पर जाएंगे और यहाँ से सेलेक्ट करेंगे Stock Item को। Stock Item पर हम एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर ऑल्ट के साथ एच दबाना है या तो फिर आप मल्टी मास्टर्स पर यहाँ पर क्लिक कर सकते हैं। तो यहाँ पर हम ऑल्ट के साथ एच प्रेस करते हैं। ऑल्ट के साथ एच प्रेस करने के बाद आप देखेंगे यहाँ पर मल्टी क्रिएट का ऑप्शन रिप्रेजेंट हो गया। इस पर आपको एंटर प्रेस करना है। एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर ऑल आइटम को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर एंटर प्रेस करके नीचे आ जाना है और यहाँ पर आप जितने भी आइटम क्रिएट करना चाहते हैं वो सभी आइटम्स आप यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम यहाँ पर चले जाते हैं अपने आइटम वाले लिस्ट पर। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं एग्जाम्पल के लिए हमने यहाँ पर सैमसंग की टीवी, सैमसंग का मोबाइल, सैमसंग के लैपटॉप यानी सैमसंग के सभी ब्रांड्स को यहाँ पर हमने टाइप कर रखा है। तो इन सभी आइटम्स को हम यहाँ पर क्रिएट करके आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले हम सैमसंग की टीवीज़ को क्रिएट करते हैं, यानी सैमसंग की जितनी भी टीवीज़ के यहाँ पे मॉडल हैं हम सभी मॉडल्स के आइटम्स को यहाँ पर क्रिएट करेंगे। तो हम यहाँ पर सबसे पहले इसे सिलेक्ट कर लेते हैं और यहाँ से इसे कर लेते हैं कंट्रोल सी से कॉपी। कॉपी करने के बाद आपको यहाँ पर इसे पेस्ट कर देना है। हमने यहाँ पर उस आइटम को पेस्ट कर लिया है। अगर आप टाइप करना चाहें तो आप यहाँ पर टाइप भी कर सकते हैं। हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर इसका ग्रुप सेलेक्ट करना होगा। तो ये बेसिकली हमारा ultra pix and H D R TV है। तो यहाँ पर हम टीवी का ग्रुप सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद हम इसे एंटर प्रेस करेंगे।
अब जैसे हम यहाँ पर एंटर प्रेस करते हैं तो आप देखेंगे डायरेक्टली हमारी यूनिट पर जंप कर गया, बट यहाँ पर हमारी Category का ऑप्शन दिखाई नहीं दे रहा है। तो आपकी सिचुएशन में भी आपको यहाँ पर Category अगर दिखाई ना दे तो यहाँ पर आपको प्रेस करना है F12। F12 जैसे आप प्रेस करेंगे तो सेकंड नंबर ऑप्शन पे आप यहाँ पर देख सकते हैं, आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा शो स्टॉक Category डिटेल्स का। आपको यहाँ पर इसे येस करना है, यानी वाई प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और एंटर प्रेस करने के बाद आपको यहाँ पर कंट्रोल ए प्रेस कर देना है। तो आप देख सकते हैं आपकी Category आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएगी। तो हम बैक स्पेस से वापस से यहाँ पर जंप करेंगे और जाने के बाद यहाँ पर इसकी Category को सिलेक्ट करेंगे। तो हमारी जो Category है वो यहाँ पर सैमसंग है, तो हम यहाँ पर सैमसंग को सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप और भी अगर कोई यूनिट क्रिएट करना चाहें तो क्रिएट वाले सेक्शन पर जाकर के आप यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे और एंटर प्रेस करने के बाद आप यहाँ पर यूनिट क्रिएट कर सकते हैं। तो मान लीजिए हम यहाँ पर एक यूनिट क्रिएट कर लेते हैं नोज के नाम से और यहाँ पर इसे नंबर्स में डालते हुए सेव कर देते हैं। अगर आप चाहें तो फॉर्मल नेम आप यहाँ पर नंबर टाइप कर सकते हैं। हम यहाँ पे एंटर प्रेस करके इसे सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद आप ओपनिंग क्वांटिटी में अगर कोई क्वांटिटी देना चाहें तो दे सकते हैं। हम फिलहाल इसे ब्लैंक रखेंगे और यहाँ पर एंटर करके नीचे आ जाएंगे। इसके बाद हम यहाँ पर नेक्स्ट आइटम यहाँ पर टाइप कर लेते हैं। तो नेक्स्ट आइटम देखेंगे यहाँ पर ultra pix and H D R forty three inch है, तो हम इसको यहाँ पर सेलेक्ट करके इसे भी यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। कॉपी करने के बाद हम यहाँ पर इसे पेस्ट कर देते हैं। पेस्ट करने के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ से एलईडी टीवी को सिलेक्ट करेंगे, यहाँ पर Category सैमसंग सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप इसे नो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आप इसे एंटर करके सेव कर देंगे। इसी तरीके से बाकी के जितने भी कैटेगरीज हैं फटाफट यहाँ पर फिल कर लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमने यहाँ पर एलईडी टीवी के जितने भी आइटम्स थे वो सभी आइटम हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिए हैं। और इसके बाद हम क्रिएट करेंगे सैमसंग के मोबाइल्स के आइटम्स। तो इसके लिए हम यहाँ पर इस आइटम को सिलेक्ट करते हैं और इसे भी हम यहाँ से कॉपी कर लेते हैं। और कॉपी करने के बाद वापस से हम टैली पर जाते हैं। यहाँ पर जाने के बाद हम इस आइटम को भी यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं। आइटम को पेस्ट करने के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। तो अब ये जो हमारा आइटम है ये बेसिकली एक मोबाइल फोन है, तो यहाँ पर हम इसे मोबाइल को सिलेक्ट करेंगे और मोबाइल को सिलेक्ट करते हुए यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। और एंटर प्रेस करने के बाद ये ब्रांड किसका है, तो ये अंडर ऑफ Category हमारी सैमसंग के अंदर चली जाएगी और यहाँ पर हम इसे पीसेस देते हुए एंटर करके नीचे आ जाएंगे। सेम इसी तरीके से सैमसंग के जितने भी मोबाइल के यहाँ पर आइटम्स हैं हम फटाफट उसको भी यहाँ पे क्रिएट कर लेते हैं। अब आप यहाँ पर देख सकते हैं कि हमने एलईडी टीवी और मोबाइल्स के सभी आइटम्स यहाँ पे क्रिएट कर लिए हैं। इसके बाद हम यहाँ पर लैपटॉप के भी जो भी आइटम्स हैं वो भी फटाफट क्रिएट कर लेते हैं। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं सैमसंग के लैपटॉप के अंदर यहाँ पर गैलेक्सी बुक 3360 के नाम से एक आइटम है। हम इसको यहाँ पर सिलेक्ट करते हैं, इसे यहाँ से कॉपी करते हैं और उस आइटम को यहाँ पर पेस्ट कर लेते हैं। और उसके बाद यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे, यहाँ से हम सेलेक्ट करेंगे लैपटॉप और लैपटॉप को सिलेक्ट करने के बाद यहाँ पर हम Category सेलेक्ट करेंगे, यहाँ पर सैमसंग और यहाँ पर आप इसे नोज या पीसी सेलेक्ट कर सकते हैं। तो अब यहाँ पर इसे नो सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर एंटर प्रेस करेंगे। इसी तरीके से बाकी के सभी आइटम्स को भी हम फटाफट यहाँ पर टाइप कर लेते हैं।
तो आप यहाँ पर देख सकते हैं हमने सभी आइटम्स यहाँ पर क्रिएट कर लिए हैं, बारह के बारह आइटम्स हमने यहाँ पर क्रिएट कर लिए हैं और क्रिएट करने के बाद हम यहाँ पर एंटर प्रेस करके इसे यहाँ पे सेव कर देते हैं। सेव करने के बाद आप यहाँ पर देख सकते हैं लिस्ट ऑफ Stock Item के अंदर हमारे पास लैपटॉप्स के जितने भी आइटम्स हैं वो आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगे। एलईडी टीवीज जितनी भी है वो भी आपको यहाँ पे दिखाई दे जाएंगी और इसी तरीके से मोबाइल फ़ोन के जो भी आइटम्स हैं वो आपको यहाँ पर दिखाई दे जाएंगे। तो इसी तरीके से आप बल्क में जितने भी आइटम्स यहाँ पर क्रिएट करना चाहें वो सभी आइटम्स आप यहाँ पे आसानी से क्रिएट कर सकते हैं। इसके बाद हम बताते हैं आपको कि आप किस तरीके से लोकेशन या फिर गोडाउन को क्रिएट कर सकते हैं। तो उसके लिए हम स्कैप करके बाहर आते हैं। बाहर आने के बाद आप देखेंगे आपको यहाँ पर गोडाउन का एक ऑप्शन दिखाई दे जाएगा। या तो यहाँ पर गोडाउन लिखा होता है या तो यहाँ पर लोकेशन लिखा होता है, वर्जन के हिसाब से चेंज होता है। तो यहाँ पर हमारे सामने अभी फिलहाल गोडाउन है, तो यहाँ पर हम गोडाउन को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद आप देखेंगे अभी फिलहाल हमारे पास एक लोकेशन दिखाई दे रही है, मेन लोकेशन। मेन लोकेशन का यहाँ पर जो मतलब होता है वो मतलब होता है कि आपकी मेन शॉप यानी जहाँ पर आप बिजनेस कर रहे हैं उसकी मेन लोकेशन आपकी यहाँ पर दिखाई दे रही है। अब फिलहाल अगर आप चाहते हैं कि भाई आपकी शॉप जो है वो यहाँ पर मेन लोकेशन में है और आपका जो आइटम है यानी आपका जो स्टॉक है वो आपके आसपास में कहीं दूसरी लोकेशन पर रखा हुआ है, तो आप चाहते हैं कि उसका पूरा गोडाउन का सेटअप आप यहाँ पे देना चाहते हैं तो उसको भी आप यहाँ पे मैनेज कर सकते हैं। तो उसके लिए आप यहाँ पर किस तरीके से अपनी लोकेशंस को क्रिएट करेंगे यानी किस तरीके से आप अपने गोडाउन को क्रिएट करेंगे, तो उसे करने के लिए आपको यहाँ पर सेम उसी तरीके से मल्टी मास्टर पर क्लिक करना होगा। मल्टी मास्टर पर क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर मल्टी क्रिएट पर क्लिक करेंगे। क्लिक करने के बाद आप यहाँ पर अगर आप इसे अंडर ऑफ मेन लोकेशन देना चाहते हैं कि भाई मेन लोकेशन के अंदर ही अगर आपका गोडाउन है तो आप इसे यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पर ऑल आइटम्स को सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पर आपके जो भी गोडाउन है आप यहाँ पर इसे सेलेक्ट कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए हम यहाँ पर अपना गोडाउन क्रिएट कर लेते हैं संतनगर के नाम से और इसके बाद आपको यहाँ पर एंटर प्रेस करना है और यहाँ पर आप इसे प्राइमरी में एंटर करके सेव कर दीजिए। इसी तरीके से दूसरा लोकेशन हम ले लेते हैं बुराड़ी और उसके बाद एंटर प्रेस करके यहाँ पर भी इसे प्राइमरी में देते हुए यहाँ पर आप सेव कर सकते हैं। इसी तरीके से जितने भी आपके लोकेशन हैं यानी जितने भी आपके गोडाउन हैं उन सभी गोडाउन की एंट्री आप यहाँ पे सेट कर सकते हैं। इसके बाद हम यहाँ पर इसे सेव कर देंगे। सेव करने के बाद आप देख सकते हैं हमारे यहाँ पर तीनों के तीनों लोकेशंस आपको दिखाई दे जाएंगी। और उसके बाद आप जब भी गुड्स को परचेज या सेल करेंगे तो वहां पर आपको लोकेशन का ऑप्शन आएगा कि आप अपने जो स्टॉक है उसको कहाँ पर रखना चाहते हैं, तो उसे वहां पर आप सेलेक्ट करके इसको मैनेज कर सकते हैं। तो दोस्तों इस तरीके से आप बल्क में काफ़ी सारे stock items, stock group, unit of measures, locations, categories ये सभी क्रिएट कर सकते हैं। अगर आप चाहते हैं कि भाई एक साथ काफ़ी सारे अल्टरनेशन करना यानी बहुत सारे आइटम्स के नाम बदलना, तो उसको भी आप आसानी से यहाँ पर कर पाएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं स्कैप करके जैसे ही आप बाहर आएंगे तो यहाँ पर अगर आप कुछ भी चेंजेस करना चाहते हैं, मान लीजिए हमने Stock Item को यहाँ पर सेलेक्ट किया, सेलेक्ट करने के बाद अगर आप इन आइटम्स में कुछ चेंजेस करना चाहते हैं तो उसके लिए भी आपको यहाँ पर सेम उसी ऑप्शन पर जाना होगा, यानी या तो ऑल्ट प्लस एच प्रेस कर दीजिए और या तो फिर मल्टी मास्टर पर क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पर हमने ऑल्ट प्लस एच प्रेस किया और उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर मल्टी क्रिएट के जस्ट नीचे आपको यहाँ पर एक ऑप्शन दिखाई देगा मल्टी अल्टर का।
आप यहाँ पर जैसे ही इसे सेलेक्ट करके एंटर प्रेस करेंगे तो एंटर प्रेस करते ही आप देख सकते हैं आपको यहाँ पर लैपटॉप दिखाई दे रहा है, एलईडीज दिखाई दे रही है, मोबाइल दिखाई दे रहा है। जिसमें भी आप चेंज करना चाहते हैं, जिस भी स्टॉक ग्रुप के अंदर आप मॉडिफिकेशन करना चाहते हैं, उस ग्रुप को आप यहाँ पर सेलेक्ट कर सकते हैं और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर आप इसके अंदर जो भी चेंजेस करना चाहें वो आसानी से फटाफट इसमें चेंजेस कर सकते हैं। तो बहुत ही आसान रहेगा आपका वर्क इस तरीके से। अगर आप एक एक करके आइटम को क्रिएट करते हैं तो उसमें आपको बहुत ज़्यादा टाइम लगेगा और यहाँ पर आप एक साथ बल्क में काफ़ी सारे आइटम्स को क्रिएट कर पाएंगे। तो इस तरीके से आप बल्क में काफ़ी सारे आइटम्स को यहाँ पर अल्टरनेशन भी कर सकते हैं और क्रिएट भी कर पाएंगे। तो दोस्तों अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर कीजिएगा। धन्यवाद।